। अघर आपना music production भाइब आप बेल्ट हो करना या अगर 2016 वीडियोны ही। में मेरे इन्ट्रो तो मेरे नमेर नम व्यादा बोस्प्र प्रकाट सफद्रागेता। मेरे चानल पर अगर चानल पर नहीं आजानेगों वो दो सब्सक्राइब दे लाक एंस्टाग्राम पर फॉलो लिंक वर आपको डिस्क्पिशन बॉक्स में देखने को मिल जागो उसको चाओ डू कर लेना प्लस मैं आपको कहना जाता हूं आज हम बात करेंगा अगर आपका ब बहुत पसंद आने वाले हैं प्लस भी अगर आपने वेल्टन सफ्टर पर काम करना है उसके बाद भी अगर आपने क्यूं बेज सॉफ्टर पर काम करना है आपके लिए भी ये लाक्ट अप पो फैडिल हो पर बिकस आपको स्पैसिफिकेशन पूरे लोड़ दे मिल जाते है बात करते हैं नम्बो त्री की नम्बो त्री पर यार मैंने रखा है Asus Rockset Fix को अगर इस laptop की बात करूँ आपको 16GB RAM देखने को मिल जाएगे 4GB Graphic Card मिल जाएगा आपको SSD देखने को मिल जाएगी आपको 5GB SSD मिल जाएगे अगर आपने 1TV की और जाना है अगर आप music-related कोई भी काम करना जाएगे या अगर आपने कोई भी heavy software पर mixing, masking करनी है अब easily normally curse होगे अभी बात करते हैं इसके main specification की तो या डिस्प्ले की बातों को 15.6 inch Full HD Plus दिस्प्ले मिल जाएगे जो की I-plus level डिस्प्ले जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ आती है प्राइस की बात करूँ, 85,000 से स्टार्ड हो जाता है 95,000 के बजर में जो यह specification में आपको बता रहा हो न I-7 मिल जाएगा 16GB राम मिल जाएगी यह वाले specification आपको 95,000 के बजर में normally easily मिल जाएगे मैंने link पर वाइड किया अगर आपने चावड़ करना आप चावड़ पी कर सकते हो तो यह main specification में आपको बता दिया Asus Rocks at Fricks के भी अभी आगे बात करते है नबर टू की नबर टू पर यार मैंने डखा Asus Rocks Xabras G-14 को तो यार सबसे ज़्यादा पसंद किये जाने वाला and सबसे ज़्यादा अच्छा मतलब इसकी लुक को वगरा बहुत ज़्यादा सही है आपको बैक साइड में LED लाइटिंग मिल जाती है जो कि आप कस्तमाज कर सकते हो अगर आप as a DJ भी काम करते हो नहीं तो भी आपको बहुत सूट करने वाला यह laptop ठीक है अब उस back side को आप कस्तमाज कर सकते हो अगर आप as a DJ काम करोगे रात को किसी डिस्को कलब में जाओगे अपने laptop को भी जात में लेकर जाओगे अपना काम करना जाते है तो भी यह laptop भी आपके लिए perfect deal हो सकता है गेमिंग लाफ्टेम के लिए तो याद बहुत जादा सही है ठीक है उसके बाद अगर आप student हो अगर आप परते हो या पराते हो आपके लिए best deal हो सकता है इसके specification बहुत loaded मिल जाते है यह 90,000 से start हो जाता है इसका budget यार 1,500,000 के budget तक भी इसका budget चल जाता है आप देख लेना इसके specification जो आपको specification चाहिए उसके according आप जा सकते हो भी बात करते है इसके main specification की तो यह display की बातों को 14H plus display मिल जादे जो की IPS anti-glare display है जो की 120 refreshed के साथ आते है पर sensor की बातों इसमें आपको Ryzen 5 भी मिल जागा आपको Ryzen 7 भी मिल जागा उसके according specification मिलते जाएंगे operating system की बातों को window 10 मिल जाते है बेंटरी लाइफ की बात को आपको 10 hours का बेंटरी लाइफ परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ 90,000 से start हो जाता है इसका प्राइस आपको 1,50,000 के बज़र तक भी देखनी को मिल जाता है तो बही में स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया सूस रॉक जैबरस जी फॉर्ड इन के तो मैंने आपको ये भी बता दिया अगर आप as a DJ काम करते हो आपके लिए perfect deal हो सकता है एक बार आप चागोड कर लेना इसके मॉडल अबगारा बहुत आते हैं मैंने लिंक परवाइड किया हो आप चागोड़ कर सकते हो description box में देखनी को मिल जागा अभी बात करते हैं इसके में स्पेसिफिकेशन की थोड़ी सी डीप ली बात करते हैं तो यह डिस्प्ले की बातों को 15.64K अल्टर अचले डिस्प्ले मिल जाते है प्रसाइसर की बातों को i5 8 से जमेरेशन के साथ मिलता है storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते expandable आप कर सकते हो प्लस आपको 5TLGB SSD देखने को मिल जाती अगर आगे बात करते हैं अगर आपका बजड़ एक लाख 10,000 से लेके एक लाख 30,000 तक हो जाता है storage range की भी बात कर लेते हैं तो अब भी बात करते हैं अगर आपका बजड़ एक लाख 10,000 से लेके लाख 30,000 हो जाता है इस storage range में वही मैं आपको कहना जाता हूँ आप जा सकते हो Microsoft Surface Book 3 के और मैंने इसको इस budget range में इसलिए रखा विकर सबसे पहले आपको एक इस लिमेंट स्टाली से design मिल जाता है टू-इन वान लैप्टोप अगर आपने ऐसा टाब यूज करना आप कर सकते हैं अगर आपने आपने अज लैप्टप यूज करना आप कर सकते इसके स्पैसिफिकेशन बहुत अतकर आज तक का कोई भी अगर आपने अखेस्ट वेयर है है वी सॉस्ट वेयर यूज करना आप इसली नॉर्मलि कर मिल जागा इसके बाद स्टोरिश की बात वह उन को वांट बी मिल जागा उसके अपपर भी अगर आपने जाने के साथ साथ आपको specification के according भी पूरा loaded मिल जाता है मैं आपको main specification बता देता हूँ तो अगर आपने चावड करना description box में दिया हुआ है link मैंने आप चावड कर सकते हूँ तो यह display की बातों को 30.5 inch full HD plus display मिल जादी जो की touch display प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बातों को 8GB RAM मिल जाते है plus 12GB storage मैं आपको repeat कर देना चाहता हूँ आपको i7 भी मिल जाएगा 16GB RAM भी मिल जागी 32GB RAM भी मिल जागी 1TB तक भी आपको SSD देखते हो मिल जागी graphic card वैसे ही मैंने आपको पहले पाफ बोला कि आपको 4GB मिल जागा 6GB भी मिल जागा storage यूज़ करना आप इसली नोम भी कर सकते हो अब यह आगे बात करते हैं अगर आपका बज़ेट लाख से लेके 2,000,000,000 हो जाता है आप जा सकते हैं अगर आपने जाने अफ इसके और भी जा सकते हो बस मैं आपको इतना कहना जाता हा हूँ यह अपने 16GB RAM की और minimum जाना ही जाना है उसके नीचे आपने नहीं जाना उसके अपर आप जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो लेकिन minimum 16 GB आपको चाहिए ही चाहिए प्लस भाई Mac की और से आपको software जो देखने को मिलता है बता दिया जो भी आप लेना जाते हो music related आप ले सकते हो सभी जो laptop मैंने आपको बताई ना वो पूरे लुट्ट इंगल जाते है मुलप खर मुलप जाए जाते है